हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में क्या स्टार्ट करने वाले हैं? यूपी जीके। ओके, तो यूपी जीके का फर्स्ट ऑफ ऑल हम RO/ARO के एग्ज़ाम को देखकर कर रहे हैं तैयारी। तो सबसे पहले हम आज यूपी जीके की जो मैं पढ़ा रही हूँ आपकी फर्स्ट वीडियो है। आपको क्या करना है, वीडियो को अच्छी तरह से देखना है, समझना है एंड देन वीडियो को पॉज करने के बाद आपको अपने नोट्स अच्छी तरह से प्रिपेयर करने हैं। एंड इसके बाद आपको क्या लगाना है, इसके बाद आपको प्रैक्टिस सेट लगानी है जो घटना चक्र की आती है प्रत्येक विषय के लिए। ठीक है, मैं आपको वो भी कराऊंगी पर बाद में कराऊंगी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उत्तर प्रदेश का भूगर्भिक संरचना, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर। ये उत्तर प्रदेश से जो नाम कैसे आया ये सब भी मैं आपको करवाऊंगी, वो नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी। आज मैं आपको एक छोटा सा टॉपिक करा रही हूँ ताकि आपको स्टार्टिंग में लगे कि हाँ ये यूपी जी के ईजी है, क्योंकि सबसे पहले हमको इजी पार्ट पढ़ना होता है ताकि हमारा इंटरेस्ट उस सब्जेक्ट में हो जाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं भूगर्भिक संरचना, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर। उत्तर प्रदेश भारत के प्राचीनतम भूभाग गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। ये पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश जो भारत के कौन से प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है, ये पूछा गया है। ठीक है, तो गोंडवाना लैंड का हिस्सा है, याद रखना है आपको। राज्य की भूगर्भिक संरचना का निर्माण चार प्रकार की शैल द्वारा निर्मित हुआ है। अभी चार प्रकार की शैल कौन सी है ये आपको याद रखनी है। तो ये आ जाती है विंध्यन शैल समूह, बुंदेलखंड नीस, टर्शरी शैल समूह और क्वाटरनरी शैल समूह। इन चारों शैल के नाम आपको अच्छी तरह से याद रखने हैं। ठीक है, कौन से चार प्रकार के? विंध्यन, बुंदेलखंड, टर्सरी और क्वाटरनरी। सबसे पहले हम बात करेंगे विंध्य शैल समूह की। तो राज्य के दक्षिण में स्थित पठारी भाग विंध्यन शैल समूह द्वारा निर्मित होते हैं। राज्य के दक्षिण में जो पठारी भाग है वो विंध्यन शैल समूह द्वारा क्या है, निर्मित है। इनका निर्माण कैसे हुआ है? कैम्ब्रियन युग में निर्माण हुआ है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए इसका निर्माण कहाँ हुआ? कैम्ब्रियन युग में। और यहाँ पे जो विंध्यन शैल समूह है यहाँ पे कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, खनिज कौन से पाए जाते हैं? तो चूना पत्थर पाया जाता है, बलुआ पत्थर और डोलोमाइट आपको याद रखने पूछा जाता है। जीवाश्म या अवशेषों का अभाव यहाँ पर रहता है, फॉसिल्स यहाँ पर नहीं मिलते। कैमूर श्रेणी का निर्माण विंध्यन रॉक ग्रुप द्वारा हुआ है। याद रखना है विंध्यन शैल समूह में किसका हुआ है? कैमूर श्रेणी का निर्माण हुआ है। कैमूर श्रेणी की अगर हम बात करें तो बुंदेलखंड से बघेलखंड, ठीक है, बुंदेलखंड का है यूपी में और बघेलखंड का है एमपी मध्य प्रदेश में है। तो बुंदेलखंड से बघेलखंड तक फैली हुई है कैमूर श्रेणी। अब कैमूर श्रेणी में कौन से खनिज मिलते हैं ये भी पूछा जा सकता है। कठोर बलुआ पत्थर, क्वार्ट्जाइट और कांग्लोमेरेट आदि। ठीक है, इसका विस्तार मैंने बताया आपको उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार में है। पन्ना और गोलकुंडा की प्रसिद्ध जो हीरे की खान है वो विंध्यन शैल समूह में स्थित है। ये पूछा जाता है जो पन्ना और गोलकुंडा की प्रसिद्ध हीरे की खान है वो कहाँ मिलती है? तो विंध्यन शैल समूह में। बुंदेलखंड हम नीस की बात अब करते हैं।
तो बुंदेलखंड नीस की अगर हम बात करते हैं तो उसका निर्माण जो है आद्य कल्प की प्राचीनतम शैल यहाँ पर हुआ है। आद्य कल्प की प्राचीनतम शैल से इसका निर्माण हुआ है। खनिज हॉर्नब्लेंड और लाल क्वार्ट्ज पाए जाते हैं। ये हॉर्नब्लेंड पूछा गया है कि कहाँ पाया जाता है, बुंदेलखंड नीस में। प्रयोग की बात करें तो कठोर रंग के लाल बलुआ पत्थरों का जो प्रयोग आगरा और उसके समीपवर्ती क्षेत्रों में इमारत के लिए मुगल बादशाह कराते थे। लाल क्वार्ट्ज, जो लाल क्वार्ट्ज का प्रयोग है कठोर रंग के बलुआ पत्थरों का, लाल रंग के होते हैं जो कठोर रंग के लाल बलुआ जो पत्थर है वो बुंदेलखंड नीस में पाए जाते हैं। आपको याद रखना है लाल बलुआ पत्थर और हॉर्न ब्लेंड का। फिर आ जाता है आपका टर्सरी शैल समूह। तो उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग में, अब देखिए जो दक्षिण था वहाँ तो विंध्य शैल समूह था, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग में जो है हिमालय पर्वत श्रेणियों का निर्माण टर्सरी काल में हुआ। टर्सरी काल की बात करें तो टेथिस सागर के ऊपर उठने और हिमालय पर्वत के निर्माण के लिए काल जाना जाता है। अब यहाँ पे आप एक डायग्राम देख रहे हो, वेट, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं टर्सरी शैल समूह की तो आप ये देख सकते हो बीच में क्या है, ये बीच में टेथिस सागर है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ऊपर है ये आगारा लैंड और नीचे है गोंडवाना लैंड। तो यही कहा गया है कि जो टेथिस सागर है उसके ऊपर उठने और हिमालय पर्वत के निर्माण के लिए आकार जाना जाता है। अब बात करते हैं हम क्वाटरनरी शैल समूह की। तो उत्तर प्रदेश का सबसे ऊपरी क्षेत्र, सबसे ऊपरी क्षेत्र कौन सा होता है, तो वो भाबर का होता है और तराई का। सबसे पहले भाबर का होता है और फिर तराई का क्षेत्र होता है। ये मैं आपको मैप के द्वारा समझाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। उत्तर प्रदेश का सबसे ऊपरी क्षेत्र जो भाबर और तराई क्षेत्र है उसका निर्माण क्वाटरनरी शैल समूह से हुआ है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम यहाँ बात करते हैं ये क्या है, ये उत्तर प्रदेश है। तो हम देख सकते हो आप इसके उत्तर में क्या है, इसके जो आप उत्तर में देख सकते हो तो यहाँ पे ये नेपाल है और यहाँ पे उत्तराखंड है, ठीक है। और इसके दक्षिण में क्या है, यहाँ पे मध्य प्रदेश है। पूर्व में क्या है, बिहार झारखंड, और इसके पश्चिम में हरियाणा राजस्थान दिल्ली। अगर हम उत्तर और पश्चिम के बीच की जो सीमा है वो उत्तर पश्चिम में सीमा कहलाती है। यहाँ पे क्या है, हिमालय प्रदेश है। पूछा जाता है कि उत्तर और पश्चिम जो है वहाँ के बीच कौन सा जो है आपका प्रदेश स्थित है, तो हिमाचल प्रदेश। अगर हम बात करते हैं उत्तर और सॉरी उत्तर नहीं, ये क्या कहते हैं पूर्व और दक्षिण के बीच, तो दक्षिण पूर्व में क्या जाएगा आपका छत्तीसगढ़ आ जाएगा। तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश के पूर्व में बिहार और झारखंड है, पश्चिम में क्या जाता है हरियाणा राजस्थान दिल्ली, उत्तर में नेपाल उत्तराखंड और दक्षिण में मध्य प्रदेश, ठीक है। तो आपका हो जाता है ये चैप्टर कंप्लीट। अब आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले तरीका क्या होता है, आपने उत्तर प्रदेश भूगर्भिक संरचना यहाँ से मैंने आपको पढ़ा दिया। आपको क्या करना है, वीडियो को समझना है, उसके बाद आपको नोट्स कॉपी में नोट डाउन कर लेने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, घटना चक्र हर सब्जेक्ट की आती है, यूपी जीके की घटना चक्र आनी है एंड उसमें आपको ये वाला चैप्टर खोलना है। जो आप ये चैप्टर ओपन करोगे तो उसमें आपको इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन मिलते हैं, जो पीसीएस में पूछे गए, RO/ARO में पूछे गए हैं या फिर आईएएस UPSC के एग्जाम में पूछे गए हैं, बीईओ में पूछे गए हैं, तो आपको सारे मिल जाएंगे। आपको वहाँ से क्वेश्चंस उठा लेने हैं। तो उस उससे आपको क्या होता है, एक आपका जो है क्वेश्चंस का पता लग जाता है कि किस तरह के यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। इतने आपको इस वीडियो को नोट डाउन कर लेना है ज़रूर।
वीडियो अच्छी लगी है तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताना है। तो मैंने आज आपकी इस वीडियो में क्या पढ़ा है कि उत्तर प्रदेश जो है भारत के प्राचीनतम भूभाग गोंडवाना लैंड में और चार प्रकार की शैल द्वारा निर्मित है। वो मैंने चारों शैल इसमें आपको पढ़ाई है। विंध्यन शैल समूह जो दक्षिण में है, बुंदेलखंडी हो गया, टर्सरी और क्वाटर्नरी शैल समूह। ठीक है, टर्सरी शैल समूह कहाँ थी आप मुझे कमेंट्स में बताएं। मैंने आपको टर्सरी शैल समूह के बारे में क्या बताया कि उत्तर प्रदेश के कौन से भाग में स्थित है, ये आप मुझे comments में ज़रूर बताएं।